नमस्ते, Astha hi Gyan channel में आपका स्वागत है। किस्मत वाला ही छू सकता है, क्या है इस कुंड के पानी का रहस्य? 1600 वर्ष पुराना शिवगंगे मंदिर, घी बदल जाता है मक्खन में। किस जगह है शिवगंगे मंदिर? कर्नाटक के टुमकुर जिले में डाबासपेट की एक ऊंची पहाड़ी पर स्थित शिवगंगे मंदिर। इस मंदिर का रहस्य भी अद्भुत है। आज तक इस रहस्य को कोई नहीं समझ पाया है कि आखिर ऐसा कैसे होता है। तो जानिए इस मंदिर का रहस्य क्या है। पहला, शिवलिंग जैसी पहाड़ी। शिवगंगे मंदिर जिस पहाड़ी पर स्थित है, कहते हैं कि यहाँ की पूरी पहाड़ी शिवलिंग जैसी दिखती है। दूर से देखने पर यह पहाड़ी एक शिवलिंग की तरह ही नजर आती है। यहाँ शिव पार्वती, गंगा, गंगाश्वर, होनार देवी आदि के मंदिर मौजूद है। नंदी स्टेचू शिवगंगे का सबसे ऊंचा पॉइंट है। इस चोटी तक पहुंचना किसी खतरे से खाली नहीं है। दूसरा, घी बदल जाता है मक्खन में। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यहाँ मौजूद शिवलिंग पर घी अर्पित करने के बाद वो रहस्यमय तरीके से मक्खन में बदल जाता है। शिवगंगे की पहाड़ी पर चढ़ते समय आपको यहाँ गंगाधेश्वर मंदिर पड़ेगा, जो भगवान शिव को समर्पित है। यहाँ भगवान शिव का अभिषेक घी से करने की परंपरा है। जनश्रुति के अनुसार इस मंदिर के गर्भगृह से एक गुप्त सुरंग मार्ग गुजरता है, जो 50 किलोमीटर दूरी पर स्थित गवी गंगाश्वर मंदिर में निकलता है। तीसरा, किस्मत वाला ही छू सकता है पानी को। शिवगंगे मंदिर को दक्षिण की काशी कहा जाता है। यहाँ एक छोटा कुंड है। कहा जाता है कि कुंड में पानी पाताल से आ रहा है, इसीलिए इसे पाताल गंगा भी कहा जाता है। कुंड के पानी का लेवल घटता बढ़ता रहता है। ऐसी मान्यता है कि जिसका भाग्य अच्छा होता है उसे ही कुंड में हाथ डालने पर पानी मिलता है। चौथा, शांतधला पॉइंट। इस पहाड़ी पर शांतधला नाम से एक पॉइंट भी है, जिसे सुसाइड पॉइंट के नाम से जाना जाता है। इस जगह का नाम होयसला राजा विष्णुवर्धना की पत्नी शांतधला के नाम पर पड़ा। कहते हैं कि रानी शांतधला ने अपने पति की सत्ता संभालने के लिए बेटा चाहती थी, लेकिन उन्हें संतान प्राप्ति नहीं हुई। इस बात से वह अवसाद में चली गई और एक दिन उन्होंने यहाँ से कूदकर जान दे दी।